आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे अडानी इंटरप्राइजेज स्टॉक के बारे में। मल्टीपल न्यूज दिखे हैं और सभी न्यूज लगभग पॉजिटिव थे, इसके बाद भी स्टॉक स्ट्रेंथ को मिस कर रहा है। आखिर क्यों? न्यूज और ट्रेंड को समझे इससे पहले I hope कि आपने चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों में शेयर कर दिया, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल नहीं भूले, जिससे कि आपके अपडेट्स आपको मिलते रहें। वीडियो पसंद आए तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करके हमारे active trading community learning group में जुड़ें और मार्केट साइंटिस्ट प्रीमियम टेलीग्राम बिल्कुल फ्री है, उसको भी जाकर के ज्वाइन करेंगे। यहां अगेन आज स्टॉक में वन परसेंट तक की गिरावट दिखी। यहां देखेंगे तो डेट मैट्रिक्स को लेकर के न्यूज था, यहां मुंद्रा प्लांट को अगेन रिवाइव करने की बात आई, यहां डेट के रिकंस्ट्रक्ट करने को बात आया, तो सभी न्यूज तो पॉजिटिव ही हैं। और इसके साथ ही यहां देखें तो कल भी हमने दिखाया था कि चौदह हज़ार से सोलह हज़ार यानी सिक्सटीन थाउजेंड करोड़ के आसपास का इनिशियल फंडिंग करेगी कंपनी एक्सपेंशन के लिए, ऑपरेशन जो सस्पेंड हो चुका था, और यही न्यूज दिख रहा है। यहां देखेंगे Hindenburg infected losses still weigh heavily on Adani stock, तो मुझे बहुत सारे रिकवर भी दिखे हैं। यहाँ डिलीवरी थोड़ा बहुत जो है अर्लियर के कंपैरेटिवली अगेन डिलीवरी बिल्ड होते हुए दिख रहा है। टेक्निकली वीकनेस है और मुझे ऐसा लग रहा है कि जो निवेशक, जो स्मॉल ट्रेडर हैं उनको फियरफुल करा जा रहा है। टेक्निकली इस समय टू फोर टू जीरो और ट्वेंटी फाइव जीरो के जोन में स्टक है, काफी लंबे समय से ये एक कंसोलिडेट ट्रेंड है। टू फोर जीरो जीरो को ध्यान रखें, इसके नीचे एक बड़ा डाउन ट्रेंड भी दिख सकता है जहां बाईस सौ तक के लोअर लेवल भी टच होंगे। ट्रेडर अपॉर्चुनिटी ग्रैब करेगा और अपर साइड के लिए two five two zero four zero के लेवल को ध्यान में दें। इसके ब्रेकआउट पे आप देख ही रहे होंगे कि बड़ा टारगेट आपको ट्वेंटी सेवन हंड्रेड से लेकर के थर्टी टू हंड्रेड तक के लेवल्स दिखेंगे। तो ओवरऑल मैं कहूंगा इस समय कॉशन बरतें, रेंज ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होने दे तो ग्रैब करने की कोशिश प्राइस।